अगर आपको पंजाब और हैदराबाद के बीच खेला गया रोमांचक मुकाबला पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। जी हां दोस्तों, आईपीएल इतिहास की दो बड़ी टीमें पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच आईपीएल 2024 का 23वां मुकाबला खेला गया। इस मैच में पंजाब किंग्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, तो वहीं सनराइजर्स हैदराबाद को बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। तो वहीं हैदराबाद के तरफ से पहले बल्लेबाजी करने के लिए ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा मैदान पर उतरे। तो वहीं पंजाब किंग्स के तरफ से कगिसो रबाडा पहला ओवर गेंदबाजी करने के लिए आए। पहले ओवर की तीसरी गेंद पर ट्रेविस हेड ने एक कगिसो रबाडा को शानदार चौका लगाया। इस ओवर में कगिसो रबाडा ने मात्र 4 रन खर्च किए और पहले ओवर में 4 रन पर 0 विकेट हो चुका था। तो वहीं दूसरा ओवर गेंदबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंह आए। अर्शदीप सिंह की पांचवी गेंद पर अभिषेक शर्मा ने एक शानदार चौका लगाया। 2 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 10 रन पर 0 विकेट हो गया था। वहीं अगला ओवर गेंदबाजी करने के लिए कगिसो रबाडा आए। रबाडा की पहली ही गेंद पर ट्रेविस हेड ने एक शानदार चौका लगाया। उसके बाद अगली गेंद पर कगिसो रबाडा को ट्रेविस हेड ने एक चौका फिर से लगाया। वहीं तीसरी गेंद पर कगिसो रबाडा को ट्रेविस हेड ने हैट्रिक चौका लगाया। तो वहीं 3 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 26 रनों पर 0 विकेट था। तो वहीं चौथा ओवर गेंदबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंह आए। अर्शदीप सिंह ने दूसरे गेंद पर ट्रेविस हेड को शिखर धवन के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं हैदराबाद का पहला विकेट 27 रनों पर गिर चुका था। तो वहीं अगला बल्लेबाजी करने के लिए एडन मार्करम मैदान पर उतरे। चौथी गेंद पर अर्शदीप सिंह ने एडम मार्करम को भी जितेश शर्मा के हाथों कैच आउट करवा दिया। वहीं 27 रनों पर SRH का 2 विकेट गिर चुका था। तो वहीं 4 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 28 रनों पर 2 विकेट हो चुका था। तो वहीं पांचवा ओवर गेंदबाजी करने के लिए सैम करन आए। सैम करन की चौथी गेंद पर अभिषेक शर्मा ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं पांचवी गेंद पर अभिषेक शर्मा ने सैम करन को एक फिर से चौका लगाया। तो वहीं ओवर की अंतिम गेंद पर सैम करन ने अभिषेक शर्मा को शशांक सिंह के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं सनराइजर्स हैदराबाद का 39 रनों पर तीसरा विकेट गिर चुका था। इसके बाद गेंदबाजी करने के लिए छठा ओवर हर्षल पटेल आए। छठा ओवर में हर्षल पटेल ने मात्र 1 रन खर्च किए और इसी के साथ 6 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 40 रनों पर 3 विकेट हो चुका था। तो वहीं सातवां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हरप्रीत बरार आए। सातवें ओवर की चौथी गेंद पर राहुल त्रिपाठी ने हरप्रीत बरार को एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं 7 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 47 रनों पर 1 विकेट हो गया था। वहीं आठवां ओवर गेंदबाजी करने के लिए सैम करन आए। सैम करन की पहली ही गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं इसी के साथ 8 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 56 रनों पर 3 विकेट हो चुका था। वहीं इसके बाद 9वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हरप्रीत बरार आए। 9 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 61 रन पर 3 विकेट हो चुका था। वहीं 10वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हर्षल पटेल आए।
10वां ओवर की चौथी गेंद पर राहुल त्रिपाठी को जितेश शर्मा के हाथों कैच आउट करवा दिया। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद का 64 रनों पर 4 विकेट गिर चुका था। तो वहीं 10 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 66 रन पर 4 विकेट पहुंच चुका था। 11वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हरप्रीत बरार आए। हरप्रीत बरार की दूसरी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार चौका लगाया। वहीं इसके बाद तीसरी गेंद पर बरार ने की ही नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं ओवर की अंतिम गेंद पर हेनरिच क्लासेन ने हरप्रीत बरार को एक चौका फिर से लगाया। तो वहीं 11 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 81 पर 4 विकेट हो गया था। वहीं 12वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए कगिसो रबाडा आए। रबाडा की ओवर की पांचवी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं 12 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 90 पर 4 विकेट हो चुका था। तो वहीं 13वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए सैम करन आए। सैम करन की पहली ही गेंद नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार छक्का लगाया। इसी के साथ 13 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 100 रन पर 4 विकेट हो चुका था। तो वहीं 14वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हर्षल पटेल आए। हर्षल पटेल ने अपने ओवर की पहली ही गेंद पर हेनरिच क्लासेन को सैम करन के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं सनराइजर्स हैदराबाद का 100 रन पर 5 विकेट गिर चुका था। तो वहीं ओवर की चौथी गेंद पर अब्दुल समद ने हर्षल पटेल को एक चौका लगाया। वहीं पांचवी गेंद पर हर्षल पटेल को अब्दुल समद ने एक चौका बैक टू बैक फिर से लगाया। 14 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 111 पर 5 विकेट हो गया था। वहीं 15वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हरप्रीत बरार आए। हरप्रीत बरार के दूसरी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की तीसरी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने एक शानदार छक्का लगाया। इस छक्के के साथ नीतीश कुमार रेड्डी 50 रनों के स्कोर पर पहुंच चुके थे। तो वहीं ओवर की चौथी गेंद पर हरप्रीत बरार को नीतीश कुमार रेड्डी ने एक फिर से चौका लगाया। वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने हरप्रीत बरार को एक छक्का लगाया। इसी के साथ 15 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 133 रनों पर 5 विकेट हो चुका था। वहीं 16वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए हर्षल पटेल आए। हर्षल पटेल ने के ओवर की चौथी गेंद पर अब्दुल समद ने एक शानदार चौका लगाया। वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर अब्दुल समद ने एक बैक टू बैक फिर से चौका लगाया। इसी के साथ 16 ओवर की समाप्ति के बाद 146 पर 5 विकेट SRH का हो गया था। वहीं 17वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंह आए। उनके ओवर की पहली ही गेंद पर अब्दुल समद ने एक शानदार चौका लगाया। वहीं ओवर की तीसरी गेंद पर अर्शदीप सिंह ने अब्दुल समद को हर्षल पटेल के हाथों कैच आउट करवा दिया। 150 रन के स्कोर पर SRH का 6 विकेट गिर चुका था। तो वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर अर्शदीप सिंह ने कगिसो रबाडा को आउट कर दिया। 151 रनों पर 7 विकेट SRH का हो गया था। तो वहीं 18वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए कगिसो रबाडा आए। कगिसो रबाडा ने अपने ओवर की तीसरी गेंद पर पैट कमिंग्स को बोल्ड कर दिया। वहीं 155 पर 8 विकेट हो चुका था SRH का।
18 ओवर की समाप्ति के बाद 156 पर 8 विकेट SRH का हो गया था। वहीं 19वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंह आए। अर्शदीप सिंह की चौथी गेंद पर शहबाज अहमद ने एक शानदार चौका लगाया, तो वहीं पांचवी गेंद पर शहबाज अहमद ने अर्शदीप सिंह को एक शानदार छक्का लगाया। 19 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 171 रन पर 8 विकेट हो गया था। वहीं 20वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए सैम करन आए। इनके ओवर की पांचवी गेंद पर सैम करन ने भुवनेश्वर कुमार को जॉनी बेरिस्टो के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं ओवर की अंतिम गेंद पर जयदेव उनादकट ने सैम करन को एक शानदार छक्का लगाया। इसी के साथ 20 ओवर की समाप्ति के बाद SRH का स्कोर 182 रनों पर 9 विकेट हो चुका था। तो वहीं पंजाब किंग्स को जीत के लिए 183 रनों का लक्ष्य दिया। तो वहीं लक्ष्य का पीछा करने के लिए पंजाब किंग्स के तरफ से शिखर धवन और जॉनी बेरिस्टो मैदान पर उतरे। वहीं पहला ओवर गेंदबाजी करने के लिए SRH के तरफ से भुवनेश्वर कुमार आए। भुवनेश्वर कुमार ने अपने पहले ही ओवर में मात्र 1 रन खर्च किए। तो वहीं अगला ओवर गेंदबाजी करने के लिए पैट कमिंग्स आए। तो वहीं ओवर की चौथी गेंद पर पैट कमिंग्स ने जॉनी बेरिस्टो को बोल्ड कर दिया। 2 रन के स्कोर पर पंजाब किंग्स का 1 विकेट गिर चुका था। तो वहीं 2 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 2 रन पर 1 विकेट था। वहीं तीसरा ओवर गेंदबाजी करने के लिए भुवनेश्वर कुमार आए। भुवनेश्वर कुमार की पहली ही गेंद पर शिखर धवन ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर प्रभ सिमरन सिंह ने भुवनेश्वर कुमार को एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की छठी गेंद पर भुवनेश्वर कुमार ने प्रभ सिमरन सिंह को नीतीश कुमार रेड्डी के हाथों कैच आउट करवा दिया। पंजाब किंग्स का 11 रनों पर 2 विकेट गिर चुका था 3 ओवर की समाप्ति के बाद। तो वहीं चौथा ओवर गेंदबाजी करने के लिए पैट कमिंग्स आए। पैट कमिंग्स ने अपने चौथे ओवर में मात्र 3 रन खर्च किए और इसी के साथ पंजाब किंग्स का स्कोर 14 रनों पर 2 विकेट हो चुका था। वहीं पांचवा ओवर गेंदबाजी करने के लिए भुवनेश्वर कुमार आए। भुवनेश्वर कुमार की दूसरी ही गेंद पर शिखर धवन ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं भुवनेश्वर कुमार की चौथी गेंद पर भुवनेश्वर कुमार ने शिखर धवन को आउट कर दिया। तो वहीं 5 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 20 रन पर 3 विकेट हो चुका था। वहीं छठा ओवर गेंदबाजी करने के लिए टी नटराजन आए। टी नटराजन के पहली ही गेंद पर सैम करन ने एक शानदार चौका लगाया। 6 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 27 रन पर 3 विकेट हो चुका था। तो वहीं अगला ओवर गेंदबाजी करने के लिए नीतीश कुमार रेड्डी आए। नीतीश कुमार रेड्डी के 7वें ओवर की पहली ही गेंद पर सैम करन ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की 5वीं गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी को सिकंदर रजा ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की अंतिम गेंद पर सिकंदर रजा ने एक चौका फिर से लगाया। इसी के साथ 7 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 40 रन पर 3 विकेट हो चुका था। तो वहीं 8वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए जयदेव उनादकट आए। जयदेव उनादकट की पहली ही गेंद पर सैम करन ने एक शानदार छक्का लगाया।
8 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 49 रन पर 3 विकेट हो चुका था। वहीं 9वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए नीतीश कुमार रेड्डी आए। नीतीश कुमार रेड्डी के 5वें गेंद पर सैम करन ने एक शानदार छक्का लगाया। 9 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 58 रन पर 3 विकेट हो चुका था। तो वहीं अगला 10वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए टी नटराजन आए। टी नटराजन ने अपने 10वें ओवर की पहली ही गेंद पर सैम करन को पैट कमिंग्स के हाथों कैच आउट करवा दिया। पंजाब किंग्स का 58 रन पर चौथा विकेट गिर गया। तो वहीं ओवर की चौथा गेंद पर शशांक सिंह ने एक शानदार चौका लगाया। इसी के साथ 10 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 66 रन पर 4 विकेट हो चुका था। तो वहीं 11वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए जयदेव उनादकट आए। 11वें ओवर की पहली गेंद पर सिकंदर रजा ने एक शानदार छक्का लगाया। 11 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 74 पर 4 विकेट था। तो वहीं 12वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए शहबाज अहमद आए। शहबाज अहमद के चौथी गेंद पर सिकंदर रजा ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं 12 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 84 पर 4 विकेट हो गया था। तो वहीं 13वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए पैट कमिंग्स आए। पैट कमिंग्स अंतिम गेंद पर शशांक सिंह ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं 13 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 91 रन पर 4 विकेट हो गया था। वहीं 14वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए जयदेव उनादकट आए। जयदेव उनादकट ने अपने ओवर की पहली ही गेंद पर सिकंदर रजा को हेनरिच क्लासेन के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं पंजाब किंग्स का विकेट 91 रन पर 5 विकेट हो चुका था। 14 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 97 पर 5 विकेट हो चुका था। वहीं 15वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए टी नटराजन आए। टी नटराजन की चौथी गेंद पर जितेश शर्मा ने एक शानदार चौका लगाया। 15 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 105 रन पर 5 विकेट था। तो वहीं 16वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए नीतीश कुमार रेड्डी आए। नीतीश कुमार रेड्डी के दूसरी गेंद पर जितेश शर्मा ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं ओवर की तीसरी गेंद पर नीतीश कुमार रेड्डी ने जितेश शर्मा को अभिषेक शर्मा के हाथों कैच आउट करवा दिया। तो वहीं 16 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 116 पर 6 विकेट हो चुका था। वहीं 17वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए भुवनेश्वर कुमार आए। भुवनेश्वर कुमार की पहली ही गेंद पर शशांक सिंह ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की दूसरी गेंद पर शशांक सिंह ने एक चौका फिर से लगाया। तो वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर भुवनेश्वर कुमार को शशांक सिंह ने एक चौका फिर से मारा। तो वहीं 17 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 133 रन पर 6 विकेट हो चुका था। वहीं 18वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए पैट कमिंग्स आए। पैट कमिंग्स के ओवर की दूसरी गेंद पर आशुतोष शर्मा ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की तीसरी गेंद पर आशुतोष शर्मा ने बैक टू बैक दूसरा चौका लगाया। वहीं 18 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स का स्कोर 144 रन पर 6 विकेट हो चुका था। वहीं 19वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए टी नटराजन आए। टी नटराजन की दूसरी गेंद पर आशुतोष शर्मा ने एक शानदार चौका लगाया। तो वहीं ओवर की पांचवी गेंद पर शशांक सिंह ने टी नटराजन को एक चौका लगाया।
19 ओवर की समाप्ति के बाद 154 रन पर 6 विकेट हो चुका था पंजाब किंग्स का। तो वहीं पंजाब किंग्स को लास्ट ओवर में जीत के लिए 29 रनों की जरूरत थी। तो वहीं 20वां ओवर गेंदबाजी करने के लिए जयदेव उनादकट आए। जयदेव उनादकट की पहली ही गेंद पर आशुतोष शर्मा ने एक शानदार छक्का लगाया। तो वहीं ओवर की दूसरी गेंद पर आशुतोष शर्मा ने एक छक्का फिर से बैक टू बैक लगाया। तो वहीं 20वां ओवर के अंतिम गेंद पर शशांक सिंह ने एक छक्का लगाया। इसी तरह 20 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब किंग्स की टीम 180 रन पर 6 विकेट ही बना सकी और मैच 2 रनों से हार गई। जी हां दोस्तों, आईपीएल 2024 में आप किस टीम को क्वालिफाई करते हुए देखना चाहते हैं, उस टीम का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें।